ये CLASS -8 का SCIENCE का CHAPTER सेकंड है Microorganism Friend या Foe. Microorganism mainly bacteria, fungi, protozoa, algae. Four main major group है। वायरस और ऑल्सो माइक्रोस्कोपिक। माइक्रोस्कोपिक मतलब माइक्रोस्कोप से देखे जाने वाले, वो ऐसे ही हम उनसे नहीं देख सकते। बैक्टीरिया, फंजाई, प्रोटोजोआ, एल्गी इन्हें भी नहीं देख सकते। But virus are different from other microorganism, they reproduce only inside the cell of the host. मतलब ये खुद ऐसे नहीं रह सकते, इन्हें चाहिए एक होस्ट, और ये होस्ट कोई भी हो सकता है, ये बैक्टीरिया भी हो सकता है, ठीक है। मतलब ये बैक्टीरिया को भी इन्फेक्ट कर सकते हैं, बैक्टीरिया के अंदर भी रह सकते हैं virus. Where do microorganism live? ये रहते कहाँ हैं? Microorganism may be single celled like bacteria, some algae, protozoa और मल्टी सेलुलर जैसे कि algae and fungi. Microorganism live in all type of environment, ये कहीं भी रह सकते हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म, जैसे बहुत ही एकदम ठंडे कोल्ड इन्वायरमेंट में भी और हॉट में भी, जंगलों में भी और मार्शी लैंड में भी, मतलब जहाँ मॉइस्चर ज़्यादा है वहाँ भी रह सकते हैं, जहाँ सूखा है वहाँ भी रह सकते हैं। हर एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म ख़राब नहीं होता, कुछ फ्रेंडली भी होते हैं। तो जो फ्रेंडली माइक्रो ऑर्गेनिज्म है ये वेरियस पर्पज़ के लिए यूज होते हैं, जैसे कि दही बनाने के लिए, ब्रेड बनाने के लिए, केक बनाने के लिए। ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म ही हैं जिनकी वजह से ये बनते हैं। दूध से दही कन्वर्ट होता है माइक्रो ऑर्गेनिज्म की तरह की वजह से। जैसे कि दही बनाना है, ब्रेड या केक बनाने के लिए भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म ही यूज होते हैं, इसलिए ये फ्रेंडली वाले हैं। Microorganism are also used in cleaning up the environment. ये इन्वायरमेंट को साफ करने का काम करते हैं, क्योंकि जो ख़राब चीज़ें उन्हें ये ख़त्म कर देते हैं। जैसे कि ऑर्गेनिक वेस्ट है उसे ब्रेक कर देंगे इन हार्मलेस यूजेबल सब्सटेंस, जिससे वो इन्वायरमेंट मिल जाता है और वो फिर से वो इन्वायरमेंट में चला जाता है और जो ख़राब चीज़ें वो ख़त्म हो जाती हैं। फिर तो इन्वायरमेंट को साफ़ करने का काम भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म करते हैं। माइक्रो ऑर्गेनिज्म का मतलब ये है कि जनरली वो चीज़ें ख़राब ही करेंगे, बट हर कोई नहीं करेगा ख़राब, कुछ अच्छे भी हैं जो बेनिफिट जिनका फ़ायदे हैं, जैसे दूध से दही बनाना है, ब्रेड बनाना है, केक बनाना है, इन्वायरमेंट को साफ़ करने का काम भी एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म करते हैं। जैसे लैक्टोबैसिलस वो प्रमोट करता है फॉर्मेशन ऑफ कर्ड, दूध से दही बनाने वाले जो काम है वो कर रहा है लैक्टोबैसिलस। ये जो मिल्क में मल्टीप्लाई होता है दूध को कन्वर्ट करता है कर्ड में, दही में। Commercial use of microorganism क्या है? ईस्ट, ये कॉमर्शियली यूज होता है, मतलब कॉमर्शियली मतलब जिससे बेच के पैसा आए, तो अल्कोहल और वाइन बनाने में काम करता है ईस्ट। ईस्ट ग्रो होता है कहाँ? नेचुरल शुगर पे present in the grain, like barley और वीट में जो शुगर प्रेजेंट है उसके ऊपर ही ग्रो करता है।
Barley, wheat, rice, crushed fruit juice. जो स्मेल है अल्कोहल की, as sugar has been converted into alcohol by yeast. Yeast ने जो शुगर है चीज़ों की उसे कन्वर्ट कर दिया अल्कोहल में, इसी वजह से स्मेल आती है वो अल्कोहल वाली, क्योंकि जो उसके अंदर शुगर है उसे कन्वर्ट कर चुका है वो अल्कोहल में। इस प्रोसेस को कह रहे हैं फर्मेंटेशन। फर्मेंटेशन में क्या हो रहा है, जो शुगर है वो कन्वर्ट हो रही है अल्कोहल में। किसकी शुगर है? बार्ले की शुगर है, वीट की और राइस और क्रस्ट फ्रूट जो उसकी जो शुगर है वो कन्वर्ट हो रही है अल्कोहल में, कन्वर्ट कर रहा है ईस्ट। और प्रोसेस का नाम है फर्मेंटेशन। ये कॉमर्शियली यूज है, कॉमर्शियली मतलब बेच के, जिससे पैसा आएगा। कुछ माइक्रो ऑर्गेनिज्म का यूज़ मेडिसिन में भी होता है, दवाई बनाने में होता है, जैसे एंटीबायोटिक है, ये किल करते हैं, स्टॉप करते हैं क्या, growth of the disease causing micro organism. कुछ जो मतलब किसी जिसकी वजह से डिजीज़ हो रही है उसकी ग्रोथ रोकने का काम भी ये करते हैं। तो this type of these days number of antibiotic use हो रही हैं और एंटीबायोटिक प्रोड्यूस हो रही हैं बैक्टीरिया एंड फंजाई। मतलब मैं कुछ तो डिजीज़ करने वाले हैं और कुछ उन्हें रोकने वाले हैं। तो एंटीबायोटिक भी मिल रही है किससे, फंजाई से, जैसे कि स्ट्रेप्टोमाइसिन है, टेट्रासाइक्लिन है, एरिथ्रोमाइसिन, ये सारी एंटीबायोटिक ही हैं। इन ये इन 1929 में अलेक्जेंडर फ्लेमिंग अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने पता किया कि माइक्रो ये एंटीबायोटिक काम कैसे करती है। मतलब पहली डिस्कवरी उन्होंने की एंटीबायोटिक की। इन्होंने ये काम कर रहे थे एक कल्चर ऑफ डिजीज़ जो बैक्टीरिया की वजह से हो रही है, तो उन्होंने पाया कि स्पोर ऑफ जो little green little green mould है उसकी कल्चर की प्लेट पे, और जहाँ पर वो जो ग्रीन कलर की जो मोल्ड ग्रो हुई है वहाँ पर बैक्टीरिया ग्रोथ नहीं हुई है, तो मतलब उसने बैक्टीरिया को मार दिया है और वो बैक्टीरिया डिजीज़ का पैदा करने वाला है। तो उसने पाया कि कोई तो ऐसी चीज़ है जो इस बैक्टीरिया को ख़त्म कर सकती है। तो इस तरह से खोज हुई एंटीबायोटिक की। मतलब जो बैक्टीरिया के अगेंस्ट काम करे, बैक्टीरिया मतलब डिजीज़ कॉज कर रहे हैं और उसे रोकने के लिए जब वो उस कल्चर को ग्रो कर रहे थे तो उन्होंने पाया कि, कि एक मोल्ड ग्रीन कलर की ग्रो हो गई है वहाँ, और जहाँ वो ग्रो हुई है वहाँ बैक्टीरिया की ग्रोथ नहीं हुई है, तो मतलब वो बैक्टीरिया ग्रोथ को रोकने का काम कर रही है। तो इस तरह से एंटीबायोटिक की खोज हुई पहली बार। पेनिसिलिन पहली बार प्रिपेयर किया गया था और इसे प्रिपेयर करने वाले थे अलेक्जेंडर फ्लेमिंग।
Micro organism का मतलब virus, bacteria, fungi, protozoa, algae, मतलब माइक्रो हैं, बहुत छोटे हैं। ईस्ट का यूज़ क्या है? ये अल्कोहल अल्कोहल और वाइन बनाने में काम करता है। जो भी जैसे वीट, बार्ले है, इनकी जो शुगर है उसके ऊपर एक्ट करता है ये और उसे कन्वर्ट करता है अल्कोहल में। फर्मेंटेशन वो प्रोसेस है जिसमें जो शुगर है वो कन्वर्ट हो गई अल्कोहल में। एंटीबायोटिक किल करते हैं या स्टॉप करते हैं growth of the disease causing micro organism. Antibiotic मतलब जो जिस डिजीज़ पैदा करने वाले जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है उन्हें रोकने का काम करती है। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने 1929 में पेनिसिलिन एंटीबायोटिक डिस्कवर की या प्रिपेयर की। एडवर्ड जेनर ने पहली वैक्सीन डिस्कवर की फॉर स्मॉल पॉक्स इन 1798, ये सबसे पहला है। Antibiotic may make the drug less effective when you might need in future, and antibiotic taken unnecessarily may kill the beneficial bacteria in the bacteria. Antibiotic अगर एक्सेस अमाउंट में ली जाएगी तो जो ये फ्यूचर में अगर हम लेंगे तो ये उतना काम नहीं करेगी, मतलब उसे एक्स्ट्रा में नहीं लेना है, खुद खुद की मर्जी से नहीं लेना है, जब रिक्वायरमेंट है तभी लेना है, और वो भी डॉक्टर जब बताए प्रिस्क्राइब करे तभी लेना है, उसे और जितने दिन का दिया वो कोर्स पूरा करना है। मतलब एंटीबायोटिक खुद की मर्जी से नहीं खानी होती, अगर खुद की मर्जी से खाने लगेंगे तो फिर दोबारा काम नहीं करेगी, क्योंकि उसके लिए बॉडी रेजिस्टेंट हो जाएगी, तो इससे ड्रग उसके लेस इफेक्ट हो जाएगी। एंटीबायोटिक अफेक्टेड नहीं है अगेंस्ट कोल्ड और फ्लू, क्योंकि जो डिजीज़ वायरस की की वजह से हुई है तो वो बैक्टीरिया वाली दवाई खा के कैसे ठीक होगी। मतलब एंटीबायोटिक बैक्टीरिया के अगेंस्ट काम कर रही हैं और जो डिजीज़ वायरस की वजह से हो रही है उसे वो रोकने में काम कैसे करेगी, तो इसलिए कोल्ड और फ्लू में ये काम नहीं आती एंटीबायोटिक। नेक्स्ट है एंटीबॉडीज़ या वैक्सीन। चलो, when a disease carrying microbes enter our body, the body produce antibodies to fight the invader. मतलब when a disease carrying microbes, कोई ऐसा माइक्रोब जो डिजीज़ रखता है या जिसकी वजह से डिजीज़ हो जा हो सकती है वो हमारी बॉडी में इंटर कर जाता है, तो हमारी बॉडी भी उससे लड़ने के लिए कुछ काम करेगी, तो हम हमारी बॉडी प्रोड्यूस करेगी एंटीबॉडीज़। एंटीबायोटिक अलग है, एंटीबॉडीज़ अलग है। एंटीबॉडीज़ शरीर के अंदर प्रोड्यूस हो रही है, एंटीबायोटिक बाहर से दवाई दी जा रही है, एंटीबायोटिक वो है। तो एंटीबॉडीज़ शरीर के अंदर प्रोड्यूस हुए तो इसने फाइट किया जो भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म आया है, मतलब वो इन्वेडर, इन्वेडर मतलब जिसने हमला कर दिया वो है। मैंने डिजीज़ कैरिंग माइक्रोब्स मतलब जो डिजीज़ कैरी करता है माइक्रोब्स इंटर करता है हमारी बॉडी में, तो बॉडी क्या प्रोड्यूस कर रही है, एंटीबॉडीज़। एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस कर रही है, ना कि एंटीबायोटिक।
ये किस लिए प्रोड्यूस करेगी? टू फाइट द इन्वेडर तो पहली बार तो लड़ाई के लिए उसने काम कर लिया तो बॉडी ने अब ये डाटा रख लिया कि कैसी चीज़ें कोई आ सकती है और हमें उससे लड़ना पड़ सकता है। तो body also remember how to fight it again. अगर मान लो दोबारा अगर कुछ भी ऐसा हुआ फिर से तो हमें हमारे शरीर को याद चीज़ें याद है तो बॉडी उसके अगेंस्ट काम करेगी। तो बॉडी रिमेंबर करती है उसे कैसे लड़ा जाए, क्योंकि पहले एक बार प्रैक्टिस हो चुकी। ठीक है, इसी बेस पे करती है वैक्सीन काम। मान लो कोई बाहर से माइक्रो ऑर्गेनिज्म आया, उसने बॉडी के ऊपर हमला किया, तो शरीर के अंदर, बॉडी के अंदर रिप्रोड्यूस हो गई एंटीबॉडीज़। अब वो काम ख़त्म हो गया, तो पर शरीर के अंदर एक डाटा फ़ीड है कि अगर ऐसी कोई चीज़ आएगी तो उसके अगेंस्ट ये प्रोड्यूस करना है। तो इसी तरह से वैक्सीन काम करती है। मतलब वैक्सीन में वो डेड टाइप के वो वही Microorganism दे दिए जाते हैं बॉडी के अंदर, पर वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो वैक्सीन के फॉर्म में दिए गए हैं उनकी कैपेसिटी इतनी हो, नहीं होती कि हमें वो बीमार कर सके। ठीक है, पर इतनी होती है कि बॉडी उस चीज़ को आइडेंटिफाई कर लेती है और उसके अगेंस्ट वो एंटीबॉडीज़ बना देती है। तो वो हमारी बॉडी में फिर वो एंटीबॉडीज़ रहेंगे, अगर कोई वो हमला हुआ उस चीज़ का तो हमारी बॉडी तैयार रहेगी। इस बेस पे एंटी वैक्सीन काम करती हैं। इफ़ डेड और वीक माइक्रोब्स इंट्रोड्यूस कर दिए जाएँगे हेल्दी बॉडी में, तो डेड और वीकेंड जो माइक्रोब्स हैं वो इंट्रोड्यूस किए गए हैं वैक्सीन के फॉर्म में। किसमें इंट्रोड्यूस किए गए? हेल्दी बॉडी में, मतलब हमारे अंदर। तो बॉडी फाइट करेगी और उसे किल करने की कोशिश करेगी। किल करने के लिए उसे बनाना पड़ेगा एंटीबॉडीज़। तो एंटीबॉडीज़ मतलब एक डाटा शरीर के अंदर तैयार हो गया, तो वो जो हमने इंट्रोड्यूस किया बाहर से वैक्सीन के फॉर्म में, तो वो तो माइक्रोब्स डेड हैं ही हैं, तो मतलब वो तो कोई बीमारी कर ही नहीं पाएगा, तो हम ठीक रहेंगे फिर। तो इस तरह से एंटीबॉडीज़ बन गई और शरीर को डाटा भी मिल गया। अगर उन्होंने मान लो कभी अट्रैक्ट किया उन्होंने एक्चुअल में, तो हमारी बॉडी के पास वो डाटा पहले से है और एंटीबॉडीज़ वो बना सकता है। इस बेस पे वैक्सीन काम करती हैं। तो वैक्सीन जो दी जा रही है वो डेड माइक्रो ऑर्गेनिज्म वही है जो एक्चुअल में वो डिजीज़ पैदा करता है या डिजीज़ काज करता है। तो वैक्सीन के फॉर्म में वो दिया जा रहा है, पर इतना नहीं है कि वो डिजीज़ कर सके, बट इतना है कि एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस हो जाएँगे हमारे अंदर। और एक्चुअल में उसका अगर कभी अटैक हुआ उस माइक्रोब्स का हमारी बॉडी के अंदर, वो किसी तरह चला गया, तो ऑलरेडी वहाँ एंटीबॉडीज़ हैं और वो तैयार हो सकती हैं, जैसे कि cholera, tuberculosis, small pox, hepatitis, इन सब की वैक्सीन दी जा रही है।
इंक्रीजिंग सॉइल फर्टिलिटी कुछ बैक्टीरिया ऐसे हैं जो able to fix nitrogen from the atmosphere देखो एटमॉस्फेयर में सेवेंटी एट परसेंट नाइट्रोजन है और प्लांट को नाइट्रोजन चाहिए बट प्लांट उस नाइट्रोजन को इसी फॉर्म में नहीं लेता, वो कन्वर्ट करवाएगा। मतलब प्लांट इसे नाइट्रोजन को ऐसे ऑब्जर्व नहीं करता जो एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट है तो वो नाइट्रेट के फॉर्म में लेगा या नाइट्रेट के फॉर्म में लेगा तो इसे कन्वर्ट करने का काम कुछ बैक्टीरिया करते हैं। तो जो बैक्टीरिया जो एटमॉस्फेयर के नाइट्रोजन को कन्वर्ट कर कर देगा और सोइल में फिर वो आ जाएगी, सोइल में आ जाएगी तो प्लांट में चले जाएगी। तो ऐसे जो बैक्टीरिया उन्हें कहेंगे जो सोइल की फर्टिलिटी बढ़ाने वाले bacteria. Some bacteria able to fix nitrogen from the atmosphere. कुछ बैक्टीरिया इस उस लायक होते हैं जो नाइट्रोजन प्रेजेंट है एटमॉस्फेयर में उसे कन्वर्ट कर सकें, जिससे कि सोइल की फर्टिलिटी बढ़ जाएगी। These micro organism are commonly called biological nitrogen fixer. In bacteria जो ये बैक्टीरिया हैं उन्हें कहते हैं बायोलॉजिकल नाइट्रोजन फिक्सर, क्योंकि जो नाइट्रोजन एटमॉस्फेयर में उसे फिक्स करने का काम कर रहे हैं, कन्वर्ट करने का काम कर रहे हैं। Plant waste has been converted into manure. कुछ माइक्रोब ऐसे हैं जो प्लांट वेस्ट को कन्वर्ट कर रहे हैं खाद में, जो एक्चुअल मिल रहा है फिर प्लांट को ही। कुछ माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है डिकम्पोज डेड और ऑर्गेनिक जो वेस्ट है प्लांट का एंड एनिमल का, उसे भी कन्वर्ट करते हैं सिंपल सब्सटेंस में। और जो सम, जो सिंपल सब्सटेंस है ये again used by plants and animals. मतलब माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो बेनिफिशियल वाले हैं वो ये भी हैं। कुछ तो जो एटमॉस्फेयर की नाइट्रोजन है उसे कन्वर्ट कर रहे हैं जिससे सोइल की फर्टिलिटी बढ़ रही है। कुछ जो डेड और डिकेइंग जो ख़राब मटेरियल उसे कन्वर्ट कर रहे हैं, तो उससे जो चीज़ें मिलेंगी फिर वो प्लांट और एनिमल के लिए अवेलेबल हो जाएंगी। तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म अच्छे भी हैं। Micro organism can be used to degrade the harmful and smelly substance and thereby clean up environment. Environment को क्लीन करने का काम भी वो कर रहे हैं। Pathogen, harmful micro micro organism मतलब पैथोजन, पैथोजन मतलब जो डिजीज काज करेंगे, तो डिजीज काजिंग माइक्रो ऑर्गेनिज्म को कहते हैं पैथोजन। पैथोजन का मतलब वो है जो डिजीज काज करेंगे। Pathogen can enter in our body. कैसे इंटर करेंगे? एयर के थ्रू, एयर के थ्रू करेंगे, वाटर भी ड्रिंक और फूड, मतलब एयर वाटर या फूड, इसके थ्रू इंटर करेंगे बॉडी के अंदर। कुछ कम्युनिकेबल डिजीज हैं, microbial disease that can spread from one infected person to healthy person. Communicable disease का मतलब ये है कि अगर किसी को कोई बीमारी हुई है तो उससे वो दूसरे को जा सकती है, जैसे कि स्मॉल पॉक्स, चिकन पॉक्स ये बीमारी है। अगर किसी एक को है तो दूसरे को होने के चांस है कि अगर उसके अंदर एंटीबॉडीज नहीं है उसके तो।
तो ये कम्युनिकेबल डिजीज़ है। कम्युनिकेबल डिजीज़ का मतलब ये है कि अगर कोई एक डिजीज़ किसी एक को हुई है तो आसपास अगर दूसरा मेंबर है तो उससे फैलने वाली डिजीज़ है। तो microbial disease that can spread from an infected person to healthy person. अभी फैले कैसे? एयर, वाटर, फूड और फिजिकल कॉन्टैक्ट, जैसे कि कॉमन कोल्ड है, chicken pox, cholera, tuberculosis. Some insect and animal acts as a carrier, मतलब एक से दूसरे में कैसे जाएगी, या तो खाने के थ्रू जाएगी या एयर के थ्रू जाएगी, या कुछ डिजीज़ ऐसी हैं जो एनिमल्स के थ्रू जा रही हैं, जैसे मॉस्किटो के थ्रू मच्छर लेके जा रहा है। मलेरिया, अगर किसी को मलेरिया हो है तो अगर मच्छर ने काट लिया और वो मच्छर ने दूसरे को काट लिया, दूसरे को मलेरिया हो जाएगा। तो फीमेल एनाफिलीज मॉस्किटो है जो कैरी करता है पैरासाइट, पैरासाइट ऑफ मलेरिया। तो मतलब डिजीज़ अगर किसी एक को है तो दूसरे को फैल जाए, तो कम्युनिकेबल डिजीज़ है जैसे कि मलेरिया है, ये इसे ट्रांसफ़र काम का, का काम करता है फीमेल एनाफिलीज मॉस्किटो। अगर जिसे है उसे खा लिया, काट लिया तो उसके ब्लड से चला जाएगा, उस मच्छर ने दूसरे को खा लिया तो दूसरे के ब्लड में चला जाएगा। तो ये तो हो गया एक ये याद कर लेना कि मोस्ट मलेरिया को फैलाने वाला काम करता है फीमेल एनाफिलीज मॉस्किटो, मेल नहीं फीमेल है, ठीक है। और डेंगू को फैलाने का काम करता है फीमेल एडीज मॉस्किटो। ये कैरियर है, मतलब एक से दूसरे, एक जगह से दूसरी जगह ले जाने का काम यही करते हैं, तो याद कर लेना है। Good disease causing micro organism in animals, anthrax की disease, dangerous human cattle disease caused by bacterium, anthrax bacteria वजह से हो रही है। फुट एंड माउथ की जो डिजीज़ है वो कैटल में होती है, ये वायरस की वजह से। इसे याद कर लेना कौन वायरस की डिजीज़ है, कौन बैक्टीरिया की डिजीज़ है। कुछ डिजीज़ जो है प्लांट में भी होती हैं, जैसे कि wheat, rice, potato, sugar cane, orange, apple etcetera. तो प्लांट में भी डिजीज़ होती है, मतलब डिजीज़ तो कहीं भी हो सकती है ना, एनिमल्स में भी, प्लांट में भी। तो कुछ केमिकल का यूज़ करके प्लांट को बचाया जा सकता है। नेक्स्ट है food poisoning. Food poisoning could be due to the consumption of food. Food poisoning कब हो रही है? Due to the consumption of food. Food को हम ले रहे हैं जो कि स्पॉइल्ड है, जो ख़राब है भाई साहब, माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो कुछ ख़राब कर दिया गया है। किसने ख़राब किया? माइक्रो ऑर्गेनिज्म ने। माइक्रो ऑर्गेनिज्म ग्रो हो गए हैं फूड के ऊपर, ठीक है, उसने प्रोड्यूस कर दिया टॉक्सिक सब्सटेंस और फूड को हमने खा लिया है तो हमारे अंदर वो चलेंगे टॉक्सिक सब्सटेंस।
तो these make the food poisonous, causing serious illness and even death. Death भी हो सकती है इससे। कुछ फूड पॉइजनिंग का मतलब फूड को माइक्रो ऑर्गेनिज्म ने ख़राब कर दिया, उस ख़राब फूड को हमने खा लिया, अगर हमारी बॉडी उससे नहीं लड़ पाई, जीत पाई, तो फूड पॉइजनिंग हो जाएगी और ये काफ़ी सीरियस भी हो सकता है, इवन डेथ भी इसमें हो सकती है। तो food poisoning could be due to the consumption of food. हमने उस फूड को ले लिया जो कि spoiled by some micro organism, जो कुछ माइक्रो ऑर्गेनिज्म ने ख़राब कर दिया है। तो micro organism that grow on our food sometime produce करते हैं टॉक्सिक सब्सटेंस जो बनाते हैं फूड को पॉइजनस। तो इसमें कुछ फूड प्रिजर्वेटिव भी हैं, जैसे केमिकल प्रिजर्वेटिव। प्रिजर्वेटिव का मतलब जो फूड को बचाए रखने का काम करें। तो साल्ट या एसिड प्रिजर्वेटिव ये अचार में यूज होता है, तो माइक्रो कैटो एक अटैक को रोकता है। Sodium benzoate and sodium metabisulphite ये जैम बनाने में यूज होता है। कॉमन साल्ट जो हमारा खाने पीने का साल्ट है वो मीट में, फिश में, रॉ मैंगो में, आंवला में ये यूज़ हो सकता है प्रिजर्वेटिव के फॉर्म में। प्रिजर्वेटिव मतलब ये कि जब माइक्रो ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ है उसे रोकने का काम करेगा ये। प्रिजर्वेशन बाय शुगर, जैसे कि जैम है, जेली है, स्क्वैश है, ये प्रिजर्व होते हैं बाय शुगर्स के। शुगर रिड्यूस करता है मॉइस्चर को, जो इनहिबिट करता है ग्रोथ ऑफ बैक्टीरिया, और जो बैक्टीरिया को ख़राब कर सकता है फूड को। मतलब शुगर क्या कर रहा है, जो मॉइस्चर कंटेंट है उसे कम कर रहा है, मॉइस्चर नहीं है तो बैक्टीरिया ग्रोथ को रुक रही है। Preservation by oil and vinegar से प्रिजर्व कर सकते हैं, जैसे कि इस पिकल का अचार का जो प्रयोग, storage of pickle, vegetable, fruit, fish, meat by ये कैन बी, ये सब चीज़ें can be preserve by oil and vinegar. Heat and cold treatment, जैसे बॉइलिंग किल करते हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म को, एंड लो टेम्परेचर इनहिबिट करता है ग्रोथ ऑफ माइक्रोब्स को। तो एकदम बॉयल करके उसे ठंडे उसमें रख दिया जाएगा तो उसमें माइक्रोब्स ग्रो नहीं होंगे। तो जो हीट एंड कोल्ड ट्रीटमेंट ये एक, एक तो पहले उसे उबाल दो, तो अगर उसके अंदर जो भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म है तो ख़त्म हो जाएगा, फिर उसे ठंडे उसमें रख दो तो जो ग्रोथ नहीं हो पाएगी। जैसे कि दूध है उसे उबाल दो तो अगर माइक्रो ऑर्गेनिज्म उसके अंदर कुछ है तो वो ख़त्म हो जाएगा, और उसे फ्रीजर फ्रिज में रख दो तो उसे इतना ठंडा होगा कि दूसरा माइक्रो ऑर्गेनिज्म उसमें ग्रो नहीं हो पाएगा। पास्चराइजेशन का मतलब यही है, गर्म और ठंडा। जो पास्चराइज्ड मिल्क है can be consumed without boiling.
जो दूध पैकेट में या उसमें जो आ रहा है, अगर वो पास्चराइज्ड है, इसके उसे हम ऐसे भी पी सकते हैं बिना बॉईल किए, क्योंकि ये फ्री है from harmful microbes. Pasteurized milk can be consumed without boiling as it is free from harmful microbes. इसमें हार्मफुल माइक्रोब्स नहीं है। क्यों? क्योंकि ये जो मिल्क है ना, हीट किया गया पहले, पैक करने से पहले ये हीट किया गया सेवेंटी डिग्री सेल्सियस पे for fifteen to thirty second, फिर उसे एकदम ठंडे उसमें भेज दिया गया और स्टोर कर लिया गया है। मतलब हीट करके उसके जो माइक्रोब्स उसके अंदर हैं अगर कोई, तो उसे ख़त्म कर दिया गया। फिर उसे इतना ठंडा उसमें रखा गया है कि उसमें माइक्रोब्स ग्रो ही नहीं हो सकते। तो by doing so it prevent the growth of microbes. ऐसा करके हमने उसकी माइक्रोब्स की ग्रोथ को रोका है। इस प्रोसेस को कहते हैं पास्चराइजेशन। लुइस पास्चर ने डिस्कवर किया, तो इसके लिए इसका नाम है pasteurization. Storage and packing. These days जो ड्राई फ्रूट हैं and even vegetables are sold in sealed और एयर टाइट पैकेट। ये किस लिए है? क्योंकि जो माइक्रोब्स है उसे उसके अटैक को रोकने के लिए। मतलब एयर टाइट पैकिंग में अगर रहेगा तो उसकी ग्रोथ नहीं होगी या कुछ हद तक रुक जाएगी। नाइट्रोजन फिक्सेशन, जो बैक मतलब नाइट्रोजन फिक्स करने वाला, तो बैक्टीरियम जो है राइजोबियम इन्वॉल्व होता है नाइट्रोजन के फिक्सेशन में। ये होता है कहाँ? लेग्यूमिनस प्लांट के रूट्स में। लेग्यूमिनस प्लांट मतलब दाल वाले जो प्लांट्स हैं उनकी जो रूट्स में ये राइजोबियम बैक्टीरियम है। ये अच्छा प्रोसेस याद कर लेना। तो लेग्यूमिनस प्लांट के जो रूट्स हैं उसमें जो नाइट्रोजन फिक्स करने वाला बैक्टीरिया है जो है rhizobium. Rhizobium live in the root nodules of leguminous plant, जिस जैसे कि बीन्स और पीज के प्लांट के रूट्स में, और ये हेल्प करता है नाइट्रोजन को फिक्स करने में। जो एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन है वो can not be taken directly by plant and animal. देखो एटमॉस्फेयर में सेवेंटी एट परसेंट नाइट्रोजन है, बट उसे वो ऐसे ही ना तो उसे प्लांट यूज़ कर सकते हैं ना ही उसे एनिमल यूज़ कर सकते हैं, और दोनों को चाहिए नाइट्रोजन। तो जो ये राइजोबियम जो बैक्टीरिया है ये फिक्स करता है नाइट्रोजन को, जो नाइट्रोजन उसने एटमॉस्फेयर से ली है उसे कन्वर्ट करता है it into compound of nitrogen जो यूज़ हो सकते हैं बाय प्लांट। अगर फिक्स कर देगा तो प्लांट उसे यूज़ कर सकते हैं, और एनिमल प्लांट को प्लांट को खा लेंगे तो एनिमल्स को मिल जाएगी। मतलब एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन है, एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन है अमाउंट में, अच्छी अमाउंट में सेवेंटी एट परसेंट एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन है जो टोटल गैस है उसमें।
मतलब ऑक्सीजन से कहीं ज़्यादा है, और ये प्लांट और एनिमल दोनों को चाहिए, और दोनों इस नाइट्रोजन को कैसे यूज़ नहीं कर सकते, मतलब डायरेक्टली इस तरह से यूज़ नहीं कर सकते। तो जो राइजोबियम बैक्टीरिया है वो एक ऐसा बैक्टीरिया है जो लेग्यूमिनस प्लांट के जो रूट है उसमें नोड्यूल्स पर सिम्बायोटिक रिलेशन बना के रह रहा है, मतलब शांति से रह रहा है। तो वो जो एटमॉस्फेयर की नाइट्रोजन है उसे कन्वर्ट इस फॉर्म में कर देता है जिससे कि प्लांट उसे एब्जॉर्ब कर सकें। अब प्लांट ने एब्जॉर्ब कर लिया नाइट्रोजन को, तो अब उस प्लांट को एनिमल ले लेंगे, तो दोनों को नाइट्रोजन का सोर्स, दोनों को नाइट्रोजन मिल गई। ये काम करते हैं बैक्टीरिया, मतलब micro organism. The atmospheric nitrogen can not be taken directly by plant and animal. Certain bacteria जैसे कि जो फिक्स करते हैं nitrogen from the atmosphere, convert करते हैं इस कंपाउंड को। Okay, when plant and animal die हो जाते हैं तो bacteria and fungi present in the soil उसे भी कन्वर्ट कर देंगे नाइट्रोजनस वेस्ट में इनटू नाइट्रोजनस कंपाउंड। मतलब अगर प्लांट और एनिमल भी ख़त्म हुए तो उन्हें भी ख़त्म करने का काम यही करेंगे, और जो भी उसके अंदर काम की चीज़ें हैं वो फिर से सॉइल में मिल जाएंगी, जिससे फिर से प्लांट यूज़ करेंगे। मतलब वो कंपाउंड की साइकिल चलती रहेगी, ये जो साइकिल है चलती रहेगी। Micro organism can be seen with the help of microscope. Microscope की हेल्प से माइक्रो ऑर्गेनिज्म देख सकते हैं। ब्लू ग्रीन एल्गी फिक्स करता है नाइट्रोजन को directly from the air to enhance the fertility of soil. Blue green algae जो है नाइट्रोजन को कन्वर्ट करता है किसमें, directly from the air, enhance करता है सॉइल की को फर्टिलिटी, मतलब जो एटमॉस्फेयर नाइट्रोजन है उसे सॉइल में देने का काम ही करता है ब्लू ग्रीन एल्गी। अल्कोहल जो प्रोड्यूस होता है वो उससे प्रोड्यूस करने का काम करता है ईस्ट। कोलरा एक डिजीज़ है जो बैक्टीरिया की वजह से होती है, जैसे कुछ डिजीज़ बैक्टीरिया की वजह से होती है, कुछ डिजीज़ वायरस की वजह से हो रही हैं। तो कोल कोलरा बैक्टीरिया की वजह से हो रहा है। कौन से micro organism which can fix atmospheric nitrogen to the soil, तो ये याद कर लेना है कि ये पूछा जाता है कि कौन सा है जो एटमॉस्फेयर में जो नाइट्रोजन है उसे फिक्स करने का काम कर रहे हैं। तो राइजोबियम है, क्लोस्ट्रीडियम है, एजोटोबैक्टर, ये तीनों याद कर लेने हैं। मेजर ग्रुप क्या है माइक्रो ऑर्गेनिज्म के? एल्गी, फंजाई, बैक्टीरिया, प्रोटोजोआ। ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म के ग्रुप हैं, algae, fungi, bacteria and protozoa. Viral disease कौन कौन सी हैं? जैसे कोल्ड है, polio, chicken pox, influenza, bacterial disease, typhoid, tuberculosis. Protozoa की वजह से होने वाली डिजीज मलेरिया, डिसेंट्री। बैक्टीरिया की वजह से होता है कॉलरा। राइजोबियम क्या है? नाइट्रोजन फिक्सेशन वाला बैक्टीरिया। लैक्टोबैसिलस क्या करता है? दूध से दही में कन्वर्ट करता है। ईस्ट बेकिंग ऑफ ब्रेड और अल्कोहल बनाने में काम होता है। प्रोटोजोआ की वजह से हो रहा है मलेरिया और वायरस, मतलब एड्स काज कर रहा है, एड्स होता है वायरस की वजह से।
ईस्ट जो यूज हो रहा है in the production of alcohol, alcohol बनाने में ईस्ट यूज हो रहा है। जो ईस्ट है ये काम करता है, जो शुगर कंटेंट है उसके ऊपर अटैक करता है, उसे कन्वर्ट करता है अल्कोहल में। स्ट्रेप्टोमाइसिन एंटीबायोटिक है। मलेरिया को ले जाने का काम, कैरियर का काम कौन करता है? फीमेल एनाफिलीज मॉस्किटो। ये प्रोटोजोआ को ले जाता है एक से दूसरे में। हाउस फ्लाई जो कैरी करती है वो कम्युनिकेबल डिजीज़ है। कम्युनिकेबल मतलब एक, एक से दूसरे में ले जाने वाली डिजीज़, तो मक्खियों की वजह से होती है। ब्रेड और इडली डो जो राइजेस हो जा सक हो जाते हैं वो किसी वजह से, ईस्ट सेल की वजह से। Process of conversion of sugar into alcohol, sugar convert हो जाता है अल्कोहल में, से कहते हैं फर्मेंटेशन। चिकन पॉक्स की किसकी वजह से हो रहा है? वेरिसेला जोस्टर की वजह से। ट्यूबरकुलोसिस जो टॉक्सिन है वो रिलीज होता है टीबी बैक्टीरिया की वजह से। प्रोटोजोआ की वजह से हो रहा है malaria. Acetobacter aceti use, use हो रहा है किसके प्रोडक्शन के लिए? एसिटिक एसिड के लिए। चिकन पॉक्स एंड ट्यूबरकुलोसिस ये कम्युनिकेबल डिजीज़ है।